देश में आज तक राहूल गांधी ने जो जो सुझाओ देश की सरकार को दिया था सरकारे मानती देश संकट में नहीं होता राहूल गांधी जी ने जिन जिन चीज़ों अपत्ति उठाई थी आज जो देश के लिए खतरनाग बन गए हैं चैजी स्टी हो, नोटबंदी हो, लॉकडाउन के तरीके हो, कुरोना से निपटने के मामले हो देश को संकट में डालने का काम भारती जिन पार्टी के सरकार ने किया और सरकार ने अहंकार भी दिखाया राहूल गांधी के सलाह ना मान कर मुझे लगता है देश आज इतनी बदहाली पर है, जिस तरह से हमारे देश की अर्थे ब्यवस्ता चौपट हो गई है और सबसे बड़ी पीडा इस बात से होती है, कि हमारे भारत के मुकाबले, हमारे आस पास के यतने भी मुल्क है दो टके के मुल्क हम से बेहतर इस्तिती में है और उनसे हम बहुत खराव इस्तिती में पहुच गए है यह हमें दुखत करता है, पीडा पहुचाता है और हमें कहीं न कहीं सर्विंदी उठानी पड़ती है मुझे लेता है देश की हमारी महान मंत्री को अपने मद्य प्रदेश के महान मुक्ह मंत्री को सलाह देनी चाहिए जिन्होंने ऐसे विवादित बयान पैदा किये थे नोकुरियों को लेकर अक्सर चर्चा में आने के लिए रोजगार से ध्यान भटकाने के लिए भारती जन्ता पार्टी सासित राज्यों से भारती जन्ता पार्टी के मंत्रियों के बयान आते हैं जिससे निरास होकर अब हमारे देश और प्रदेश के इवाओं ने उन्हीं के हत्यार से ताली और ठाली बजाकर रोजगार पाने रोजगार स्रिजन की गुहार लगाना सुरू कर दिया है मुझे लगता है ये उन पर दवाओ होगा बिना जाज के भी दुनिया में दूसरे अस्थान पर कुरोना पॉजितिव संक्रमित लोगों की संख्या हो गई है अगर रफ्तार यही रही तो भारत कुरोना महमारी के मामले में पहले स्थान पर पहुँच जाएगा मौते भी हो रही है उत्तर प्रदेश में तो मंत्रियों तक की मौते हुई आज भी अगर देखें तो हालात बद से बत्तर है अस्पतालों में बेड नहीं है इलाज नहीं है खाने के नाम पर संक्रिन भोजन दिये जा रहे है मुक्तमंत्री जिनने बड़ी घुफडाएं की थी उत्तर प्रदेश में उन्होंने कहा था कि जिनकी मौत कोबिट से होगी उनको मौज़ा देंगे उस पे चर्चा बंद हो गई है मरीजों को जो सुविधाएं मिलनी चाहिए घर में या बाहर वो भी नहीं मिल नहीं तो कोरी बयान बाजी से हमारे देश में करोना बढ़ रहा है प्रदेश में करोना बढ़ रहा है जो देश वासियों को चिंतित करता है